नमस्कार मैं हो किरन आप देख रहे हैं न्यूस टाइम नेशन वक्त हो चला है अपराज जगत से जुड़ी बड़ी खबरों का सुल्तानपुर में मोतिगरपुर पुलिस ने हत्या में नामज़द पांच आरोपियों को पासरपटी के खैरहा मोर से गिरफतार किया है आपको बता दें बीते मंगलवार को दियरा गाओं के कब्रिस्तान के बगल नाले के पास मुने तक कशब मिला था जिसके शरीर पर काफी चोट के निशान भी थे सुल्तानपुर में दोस्त पुर्थानक शेत्र के सुरहूर पुर गाओं में फेस्बुक पर मुहम्मद साहब के खिलाफ अपत्ती जनक टिपड़ी करने वाले युवक पर पुलिस ने मुकदमा दर्च किया है जनकारी के मताबिक ग्रामेडों की तहरीर पर मुकदमा दर्च किया गया है सुल्तानपुर में नगर कोटवालिक शेत्र के पंच रास्ते के पास कुछ बदमाशों ने ए रिक्षा पर बैठी महिला से मंगलसूत रॉरकान के जेवर्च ही लिए इस मामले पर सियो सिटी रागवेंडर चत्रवेदी ने बताया कि इसकी जनकारी उन्हें नहीं दी गई है सुल्तानपुर में कोटवाली नगर पुलिस ने बढ़ियावीर के रहने वाले दिनेश यादव नाम के शक्स को गिरफतार किया है जनकारी के मताबिक दिनेश की प्रेमिका ने उस पर अप्राक्रिटिक दूराचार के प्रयास का मामला दर्च कराया है सुल्तानपुर में मासूम को हवस का शकार बनाने के प्रयास के दोशी मुकेश्टिवारी को पांच साल की सजा और बाइस जार रुपए अर्सदंट की सजा सुनाई गई है सुल्तानपुर के जैसिंगपुर में कीलहपुर मोड पर बनी एक किराने के दुकान के शटर का ताला तोड़कर चोरों ने हजार रुपए की नगदी समेट कई कीमती सामान उठा लिए पीड़ित ने चोरों के खिलाफ कोतवाली में तहरीर दे कर कारवाही की मांग की है अमेठी में जामुत थानक शेत्र के रेसी के बंधवा गाओं में एक तेज रफतार बाइक ने नाबालिक बच्चे को टक्कर मार दी इस आचसे में बच्चे की मौत हो गई वहीं परिवार अब पुलिस से कारवाही की मांग कर रहा है राइबरेली में एसोजी और कोटवाली पुलिस टीम ने 30 माई को हुई लूट का खुलासा किया है जानकारी के मताबिक पुलिस ने 3 आरोपियों को मुटभेड के बाद गिरफतार किया है जिनके पास से लूट का पैसा और तमंचे बरामत किये गये है राइबरेली में कोटवालिक शेत्र के कस्वे में इस्तित गांधी चौराहे पर मजदूर अरवन यादव की हाई टेंशन लाइन की चपेट में आने से मौत हो गई जानकारी के मताबिक मुर्य तक मशीन खोलने के लिए उपर चड़ा था जहां ये हादसा हो गया राइबरेली में बस इस्टेशन पर बैंक कर्मी विनीत सकसेना की मौत हो गई पुलिस ने इस मामले में जहर खुरानी की संभावना जताई है क्योंकि उनके पर्स मोबाइल और मुजरूरी कागजाद गायब है प्रताबगड में धडलले से अवैत खनन चल रहा है आरोप है कि पुलिस चौकी कट्रा गुलाब सिंग के चौकी प्रिभारी को इसकी जानकारी है परवेज पर कोई भी कारवाही नहीं कर रहे है बहराईच के ढोड़े पुर्वा गाओं में एक युवक ने शराब के पैसे ना मिलने पर अपने पिता की हत्या कर दी जानकारी के मताबिक युवक ने पिता पर हसिया से कई वार किया जिससे उनकी मौत हो गई गाजीपुर में शादियाबाद थानक शेत्र के परेवा गाओं में रामविलास यादव के पैत्रिक आवास पर विजिलेंस की रेट पड़ी है आपको बता दे रामविलास यादव उत्राखंड में अपर सचिफ हैं और उन पर आए से अधिक संपत्ती का आरोप लगा हुआ है गाजीपुर में करंड़ा थानक शेत्र के बापूराम नेरेश इंटर कॉलेज के संचालक रजनी श्यादव का शब कॉलेज के बाहर पड़ा हुआ मिला फिलाल पर इस मामले की तफ्तीश में जुट गई है कानपुर में हुए बवाल के मास्टर माइंड हयात जफर हाशमे के करीबी बिल्डर की बिल्डिंग को धुस्त किया गया है पुलिस का कहना है कि बिना नक्षा पास कराय ही बिल्डर मुहमद इश्टियाक ने बिल्डिंग बनाई थी जिस पर ये कारेवाही की गई है आपको ये खबरे कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप ये खबरें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें साथ ही अगर आप इन खबरों से यूट्यूब के जरीर उबरू हो रहे हैं चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले नमस्कार